तो अगर आपने cmsed किया हुआ है और आपको डर लगता है, आप अपनी प्रैक्टिस कर रहे हैं, कहीं Cmo आके कोई स्वास्थ्य विभाग का अधिकारी ना आ जाए, मेरा क्लिनिक सील ना हो जाए, बंद ना हो जाए, क्योंकि जानते हैं कि यूपी में बड़ी मुहिम चली हुई है, बहुत ज्यादा कार्रवाई हो रही है, क्लिनिक्स बंद किए जा रहे हैं, क्लिनिक को सील किया जा रहा है। तो आपका क्लिनिक बंद होगा या नहीं होगा, आपने cmsed कर रखा है और आप अपना प्राइमरी हेल्थ सेंटर चला रहे हैं, तो इन्हीं सभी सवालों का जवाब दूंगा कि आपका क्लिनिक बंद होगा या नहीं होगा। बने रहिए वीडियो के अंत तक। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करेंगे, डिपेंड करता है आपने cmsed कहां से किया है, क्योंकि आप जानते हैं कि सबसे ज्यादा अगर कोई फर्जी कोर्स किया जा रहा है आज के टाइम में, वो है cmsed। बहुत सारे संस्थान, बहुत सारे इंस्टीट्यूट आपको मिल जाएंगे जो आपको cmsed प्रोवाइड करा रहे हैं, cmsed करा रहे हैं। तो अब इसमें बहुत सारी चीजें हैं। देखिए कई चीजें होती हैं इसमें। देखिए एक तो cmsed को अप्रूवल मिला हुआ है WHO द्वारा, दूसरी सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर भी हैं, तो आप cmsed कर सकते हैं। अब मान लीजिए आपने cmsed सही संस्थान से भी कर रखा है और आप कुछ गलतियां करते हैं, तो तब भी आपका क्लिनिक सील हो सकता है, आपका क्लिनिक बंद हो सकता है, आपके ऊपर कार्रवाई हो सकती है। वो गलती कौन सी है? मान लीजिए आपने सही संस्थान से cmsed किया है और आप अपने नाम के आगे अपने क्लिनिक पर डॉक्टर लिखते हैं, तो आपका क्लिनिक बंद हो सकता है, सील हो सकता है, आप डॉक्टर नहीं लिख सकते। इसके अलावा कुछ ड्रग जितनी भी आपको अलाउड है वो ड्रग अपने क्लिनिक पर रखें, उससे ज्यादा कोई भी ड्रग का ना तो इस्तेमाल करें और ना ही आप अपने क्लिनिक पर रखें। इंजेक्शन आईवी फ्लूइड्स का उपयोग ना करें, आपको अलाउड नहीं है। जो लोगों ने cmsed कर रखा है उनको प्राइमरी एक ट्रीटमेंट देने की इजाजत है, उससे ज्यादा आप पेशेंट को ट्रीटमेंट ना दें, इस तरह से ट्रीट ना करें कि आप एमबीबीएस की तरह पेशेंट को ट्रीट कर रहे हैं। आप ग्रामीण क्षेत्र में बैठ करके एक प्राइमरी हेल्थ सेंटर चला सकते हैं और लोगों की सेवा कर सकते हैं। ये तो है एक नियम। अब मान लीजिए आपके पास Cmo आ जाते हैं, तो आपको डरना नहीं है, आपको अपना cmsed दिखाना है। वो चेक करेंगे कि आपका cmsed फर्जी है या ठीक है, आपने किस संस्थान से किया है। मान लीजिए अगर आपने फर्जी इंस्टीट्यूट से आपने cmsed किया है, तो वो लोग जब आपका वेरिफिकेशन करेंगे, इंस्टीट्यूट से कांटेक्ट करेंगे, तो वो इंस्टीट्यूट आपकी जिम्मेदारी नहीं लेगा, बोलेगा कि हम इस स्टूडेंट को हम नहीं जानते, और आप फंस जाते हैं। तो सही कॉलेज से आपको करना है एंड आपको नाम के आगे डॉक्टर नहीं लिखना है, आईवी फ्लूइड्स इंजेक्शन का उपयोग नहीं करना है, क्योंकि आपको इजाजत नहीं है। जितनी भी ड्रग आपको इजाजत दी गई है, जिन ड्रग आपको अलाउड है, जितनी ड्रग उतनी ड्रग रखें और उससे ही आप एक प्राइमरी ट्रीटमेंट पेशेंट को दें, ठीक है। अब बात आती है कि अगर हमें cmsed करना है तो हम किस इंस्टीट्यूट से करें। देखिए मैं आपको एक इंस्टीट्यूट बता देता हूं। अगर आप उत्तर प्रदेश में रहते हैं, यूपी में रहते हैं, तो आप लखनऊ में स्थित St Mother Teresa Medical Institute से आप कर सकते हैं अपना cmsed। ये कॉलेज आपको सही डॉक्यूमेंट तो प्रोवाइड कराता ही कराता है, साथ में आपको सपोर्ट भी देता है। अगर कोई भी स्वास्थ्य विभाग का अधिकारी आपके क्लिनिक पर आता है तो उसके लिए आपको प्रिपरेशन कराते हैं, तैयारी कराते हैं, आपको कैसे एक्सप्लेनेशन देना है, कैसे कन्विंस करना है, कैसे समझाना है, आपको पूरा फुल सपोर्ट दे देते हैं। मैं इस इंस्टीट्यूट का आपको डिस्क्रिप्शन में नंबर दे दूंगा, डिस्प्ले पे भी नंबर दे दूंगा, आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं और Saint Mother Teresa Medical Institute से अपना cmsed कर सकते हैं। तो सारा कंक्लूजन जो निकल के आता है, आपका cmsed सही कॉलेज, सही संस्थान से होना चाहिए। आप अपने नाम के आगे डॉक्टर ना लिखें, आपको जितने ड्रग की इजाजत है उतनी ड्रग अपने क्लिनिक पर रखें, उसी से आप एक प्राइमरी हेल्थ सर्विस दें, लोगों को सेवा करें, प्रोवाइड कराएं। उसके अलावा अगर आप कोई भी गलती करते हैं तो आपके क्लिनिक सील हो सकता है, आप पे कार्रवाई हो सकती है, Cmo आपका क्लिनिक सील कर सकता है। तो आप इन चीजों का ध्यान रखते हुए अगर आप अपनी प्रैक्टिस करते हैं, एक ग्रामीण क्षेत्र में एक प्राइमरी हेल्थ सेंटर चलाते हैं और आप अपने क्लिनिक पर प्राइमरी हेल्थ सेंटर लिख सकते हैं, प्राइमरी हेल्थ सेंटर लिख लें, उसके बाद आप एक ग्रामीण क्षेत्र में अच्छे से अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आपको कोई भी डरने की और घबराने की जरूरत नहीं है। Cmo आता है, अच्छे से कन्विंस करें, अच्छे से समझाएं, अपने पेपर्स दिखाएं, अपने cmsed दिखाएं, कुछ भी आपको डरने की जरूरत नहीं है। तो दोस्तों ये एक छोटी सी इंफॉर्मेशन थी, क्योंकि यूपी में बहुत ज्यादा कार्रवाई चल रही है, क्लिनिक सील करे जा रहे हैं। तो अगर आप इन गाइडलाइन के अकॉर्डिंगली काम करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, तो आपको कोई डरने की जरूरत नहीं है। आई होप दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम देते हैं अपने इस चैनल पर दवाई या बीमारी या disease, clinical tips, medical course, medical science की जानकारी। तो please be support, do subscribe. चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।